हेलो एवरीवन, एक नए वीडियो में आप सबका फिर से स्वागत है। इस वीडियो में कुछ प्रश्नों पर हम विचार करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। तो पहला प्रश्न इस प्रकार से है कि कोशिका की खोज किसने की थी? कोशिका की खोज किसने की थी? सबसे पहले आपको बता दें कि पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि कोई पदार्थ होता था तो वो पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर के बनता था। सभी पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलके बनते थे। इन कणों को हम कहते थे अणु। ये तो रही पदार्थ मीन्स निर्जीव वस्तुओं के बारे में बात करें तो। अगर हम सजीव वस्तुओं की बात करें यानी जीवों के बारे में बात करें तो जिस प्रकार से निर्जीवों यानी पदार्थों का जो संरचना होती है वो अणुओं के द्वारा बनाया जाता है, यानी प्रत्येक पदार्थ अणुओं से बने होते हैं। उसी प्रकार प्रत्येक जीवों का शरीर, जो जीवधारी है उनका शरीर छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना है, उसको कहते हैं कोशिका। निर्जीव में अणु और सजीव में कोशिका। तो प्रत्येक जीवधारियों का शरीर कोशिकाओं का बना होता है, जिसकी खोज सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी, आज से लगभग साढ़े तीन सौ साल पहले। अब अगला प्रश्न है, कोशिका को जीवन की संरचना, संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई। संरचना मतलब संरचना मतलब शरीर की रचना हुई हो, संरचना इकाई क्यों कहते हैं और उसे क्रियात्मक इकाई भी क्यों कहते हैं? तो इसका आंसर कुछ इस प्रकार से है कि जीवधारियों के शरीर का निर्माण कोशिकाओं से होता है, अतः कोशिकाओं को जीवन की संरचनात्मक इकाई कहते हैं। सीधा उत्तर है। और दूसरा, जीवों में समस्त जैविक क्रियाएं, समस्त जैविक क्रियाएं कोशिका द्वारा ही संपन्न होती हैं, इसीलिए कोशिका को क्रियात्मक इकाई भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो इसका आंसर है, कोशिकाएं संरचना के आधार पर दो प्रकार की होती हैं। पहला प्रकार है प्रोकैरियोटिक कोशिका और दूसरा प्रकार है यूकैरियोटिक कोशिका। इन दोनों प्रकार की कोशिकाओं को विस्तार में हम आगे के वीडियो में जानेंगे।